तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल है यार। अब मेरे भाई आज के वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है और शायद से इस वीडियो के बाद आप भी free fire के अंदर इलाइट पास या फिर जो भी पैसे डायमंड लगाते हो शायद से आप नहीं लगाने वाले हो। वैसे भाई आपका मूड <laughs> आप खरीदना हो तो खरीदना यार, मुझे क्या मतलब। मैं आपको कुछ बातें ऐसी बताने वाला हूँ, बहुत ही कमाल का स्टोरी सुनाने वाला हूँ आप लोगों को, तो यार वीडियो पूरे एंड तक देखना। तो मेरे भाई देखो ये स्टोरी है भाई, बिहार में एक ज़िला है, कौन सा ज़िला वो आपको नहीं बताऊंगा मैं, कोई रीज़न है। तो मेरे भाई देखो सीन क्या है ना कि देखो आपने न्यूज़ में ये वाला तो न्यूज़ सुना ही होगा कि एक 11 साल का बच्चा था और उसका एक 9 साल का छोटा भाई था। तो मतलब उसका जो 9 साल का भाई था वो बार बार अपने बड़े भाई को मतलब free fire के अंदर मार देता था। तो वो क्या करता, वो क्या किया ना बड़ा भाई कि पत्थर से कुचल के उसका सर फोड़ के उसको मार दिया। ये आपको पता होगा, मतलब न्यूज़ में आया होगा। तो भाई आज का ये स्टोरी भाई उससे डिफरेंट है, बट या स्टोरी कमाल का होने वाला है, ठीक है। तो भाई देखो ये स्टोरी है भाई एक बच्चे का जो कि 11th class में पढ़ता है और शायद से 16 से 17 साल का होगा। तो भाई देखो सीन क्या होता है कि उसके पापा जो होते हैं वो एक फार्मर होते हैं, ठीक है। फार्मर तो समझते होगे ना, किसान। <laughs> तो उसके पापा जो वो किसान होते हैं और उसके घर का मंथली इनकम की बात करें तो भाई देखो अगर वो डेली का अगर 200 भी अर्न करते हैं तो कितना महीना में शायद से 6000 तो आराम से अर्न कर लेते होंगे ना। तो मान के चलो 6000, ठीक है। तो 6000 मंथली अर्न करना है और वो भी भाई फार्मर है तो गलत सीन तो होंगे ना। जैसे अगर बारिश ज़्यादा हो गया या फिर बारिश ही नहीं हुआ तो भाई फसल सूख जाता है या फिर बहुत सारे गलत सीन्स होते हैं, तो भाई ये भी स्कैम हो जाता है। तो भाई और घट जाता है तो बढ़ता भी है कभी कभी, अच्छा फसल हो गया तो बढ़ता है। तो मतलब मान के चलो उनकी मंथली इनकम 6000 रुपये की है, ठीक, 6000 की। और उसका जो बेटा था वो मतलब सीन क्या होता है ना इधर कि अगर आप 10th class जैसे ही क्रॉस करोगे तो आपको फ़ोन मिल जाता है। मतलब <laughs> यहाँ मतलब जिधर हम लोग रहते हैं ना, या फिर I think most of the parents के दिमाग में यही रहता है कि बच्चों लोग को 10th cross करने के बाद फ़ोन दे देना चाहिए क्योंकि वो शायद से बड़े हो गए होंगे। तो मुझे नहीं पता क्या सीन होता है, बट मैं जो सुना रहा हूँ वो सुनो ना। तो क्या होता है कि 11th class में था, उसको फ़ोन मिला, ठीक है। तो देखो उनके पापा का इतना बजट नहीं था ना कि उसको वन प्लस और आईफोन दिलाए, तो उसके पास था सैमसंग J2, शायद से आप लोग सुने होंगे या फिर होगा भी आपके पास सैमसंग J2।
तो सैमसंग J2 में भाई क्या हुआ कि उसने free fire को इंस्टॉल किया। तो देखो सीन क्या होता है ना कि वो जो बंदा है वो अपने गेम के अंदर 10,000 रुपया अपने गेम में लगाता है। आप लोग बोलोगे 10,000 कौन सी बड़ी चीज़ है भाई, 10,000 तो मैं ऐसे ही लगा देता। तो भाई आपके लिए बड़ी बात नहीं है वो 10,000, बट उसके लिए बहुत बड़ी बात है भाई। जिसके घर में 6,000 इनकम आ रहा ना, उसके भाई गेम के अंदर 10,000, भाई समझ सकते हो क्या सीन होगा, ठीक है। आप जैसे देखो वो जो था वो सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ता था, मतलब गवर्नमेंट स्कूल में नहीं पढ़ता था, एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ता था। और प्राइवेट स्कूल का फ़ी मान के चलो 3,000, तो भाई घर में कितना आ रहा है 3,000। अगर खाना वाना लेके चले तो भाई 2,000, तो ऐसे मतलब 1,000 का भाई सेविंग में क्या ही आप घर चला लोगे, ठीक है। और तो क्या होता है, मैं आपको फुल स्टोरी सुनाता हूँ। तो वो जो बंदा होता है ना, वो मतलब नया नया free fire खेलने आता है, ठीक। अब उसको मतलब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इलीट पास ले ले, ये ले ले, वो ले ले। अब भाई देखो, अगर आप कोई मतलब पुअर फैमिली से बिलोंग करते हो, अगर आप गवर्नमेंट ये प्राइवेट स्कूल पे पढ़ोगे ना, तो आपको मतलब हाई लेवल के दोस्त वोस्त मिलेंगे। अब भाई आप उस लोग के साथ ये नहीं बोलोगे ना कि मैं गरीब हूँ, मेरे पास ये सब नहीं है कुछ, मतलब आप लोग ऐसा नहीं बोलोगे यार। आप लोग भी बोलोगे हाँ मेरे पास ये सब चीज़ है। तो उसके जो दोस्त होते थे वो सब इलीट पास ये सब लिया करते थे, और इस बेचारे के पास उतना पैसा था नहीं। अब आप बोलोगे कि अगर गरीब था तो इसके पास 10,000 रुपये डाले तो इसके पास तो भाई बैंक अकाउंट के लिए क्रेडिट कार्ड भी नहीं होगा, तो ये 10,000 डाला कैसे अकाउंट में? तो भाई सब आगे सुनाऊंगा ना, आप बस ध्यान से स्टोरी सुनो, बहुत मज़ा आएगा। तो देखो क्या होता है कि इसके सारे दोस्त जो स्कूल वाले होते हैं ना, मतलब free fire का आपको भी पता है भाई कितना ज़्यादा क्रेज़ है, मतलब भाई पबजी तो यूँ ही बदनाम है भाई, free fire का अलग ही सीन है। तो उसके जो दोस्त होते हैं भाई इलीट पास ये सब लेते हैं, मतलब बहुत सारे बातें करते हैं आपस में। और सीन क्या होता है ना कि इसको मतलब लोग चढ़ा बढ़ा देते हैं कि तू भी ले ले, अच्छा लगेगा, मतलब पूरा स्किन स्किन रहेगा। तो ये भाई देखो स्किन मैंने बहुत बार बोला यार, स्किन कुछ मैटर नहीं करता, आप लोग मत लगाया करो पैसा। हाँ खुद अर्निंग कर रहे हो या फिर खुद का कुछ है तब लगाया करो यार, पेरेंट्स का पैसा नहीं।
कि भाई देखो इलीट पास लेने से आप ना ही प्रो बन जाते हो ना ही कुछ बनते हो, बट हाँ आप वही अगर चाहते हो प्रो दिखाना तो भाई तुम 3-4 बार ग्रैंड मास्टर चले जाओ, देखो ऐसे लोग तुम्हारे पीछे झक मार के भागेंगे भाई, बस तुम्हारे साथ खेलने के लिए या फिर तुम्हारे से बात करने के लिए, ठीक है। 3-4 बार हीरोइक जाओ, देखो कैसे होता है भाई। इलीट पास लेने से कोई तुम्हारे पीछे नहीं भागेगा, ठीक है, इसलिए इस सब के पीछे मत भागो। अब देखो स्टोरी पे आते हैं वापस। तो होता क्या ना कि ये तो 10,000 लगा देता है। अब इसके जो पापा होते हैं उनको पता चल जाता है कि मेरा बेटा जो है मेरा पैसा ले रहा है, मतलब मेरा बेटा जो है ना वो मतलब पैसे निकाल रहा है मेरे, वो कैसे लगाता है यार, मैं आगे बोल गया स्टोरी। तो देखो स्टोरी में होता क्या ना कि वो जो बंदा था वो इलीट पास कैसे लेता था, मतलब 10,000 कैसे लगाता था, वो मैं आपको बताता हूँ।
वो जो है वो अपने देखो, वो जो अपने पापा का जो पॉकेट होता है ना, पॉकेट जो कुर्ता वो लोग पहनता करते थे, तो कुर्ता के पॉकेट से जाके 1000 रुपये निकाल लेता था। अब 1000 रुपये भाई उनका इनकम है भाई 1000, अब तुम 1000 निकाल ही लोगे तो उनको पता नहीं चलेगा। तो उसके पापा को जो पता चलेगा कि मेरा बेटा जो पैसे निकाला कर रहा है, ठीक है। बट उसके पापा उसको कुछ नहीं बोले, उनको उसको लगा ना कि उनके पापा को लगा कि मेरा बेटा जो इन्वेस्ट कर रहा है मतलब किसी चीज़ के अंदर, तो उसके पापा भी छोड़ दिया, क्या ठीक है भाई क्या ही बोले अब छोड़ो। मतलब देखो आपके ही पापा भाई कुछ नहीं बोलेंगे, वैसे वैसे बोलेंगे तो बहुत कुछ, मेरे पापा तो भाई काट देते हैं <laughs> तो क्या ही कर सकते हैं। तो उसके पापा जो कुछ नहीं बोले, उनको लगा कि भाई इन्वेस्ट कर रहा होगा मेरा बेटा, मतलब ज़रूरत के टाइम पे मान लो मेरा पैसा काम दे देगा। तो उसके पापा भी कुछ नहीं बोले, बट या अपना पेट काट लेते थे। तो हुआ क्या ना कि एक दिन उनके खेत में बाढ़ आ गया। बाढ़ समझते हो ना, मतलब पानी भर गया उनके खेत में। तो एक दिन उनके खेत में जो है बाढ़ आ जाता है, तो उनका पूरा फसल बर्बाद हो जाता है। अब उनके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं बचता है। हाँ स्टोरेज में कुछ होगा तो वैसे नहीं, मतलब खाने के लिए कुछ नहीं बचता, इसका मतलब कि उनके पास पैसे जो है वो पूरा ख़त्म हो जाता है। तो फिर वो लोग रोते रहते हैं। तो फिर उनको याद आता है उसके पापा को कि मेरा बेटा तो मतलब पैसे जो मेरा लेता था वो तो होगा ही ना उसके पास, तो फिर दिक्कत क्या है, तो चलो अब पूछते हैं उतना पैसा लिया करता था तो क्या किया। तो उसके पापा उसके बेटे अपने बेटे के पास जाता है और बोलते हैं बेटा जो उतना तो पैसा लिया करता था तो वो सब क्या किया। तो उसका बेटा एकदम शौक हो गया, अरे पापा आपको कैसे पता चला कि मैं पैसे लिया करता था। तो बोले कि बेटा 1000 की तो मेरी इनकम है, अब 1000 भी तो ले लेगा तो मुझे पता नहीं चलेगा। तो फिर वो पापा बोले कि तो बेटा तू पैसे का क्या करता था, आखिर वो पैसा होगा ना तुम्हारे पास। तो उसके बेटा जो है वो बोलता है कि पापा मैंने मतलब वो सारे पैसे गेम के अंदर लगा दिए हैं। तो भाई उसके जो पापा होते हैं मतलब उस टाइम उसको कुछ नहीं बोलते हैं, बट उनके पापा जो है वो सुसाइड कर लेते हैं। अब मुझे पता है थोड़ा सा इमोशनल हो जाएगा, बट क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके पापा जो वो सुसाइड कर लेते हैं और गलत सीन होता है। और उसकी जो मम्मी होती है भाई, जो उनको कैंसर हुआ होता है, और उसका बेटा तो मतलब पूरा गेम के अंदर पैसा लगा दिया होता है, और उसके घर में मतलब कोई भी पैसा इनकम नहीं होता। और उनके मम्मी को मतलब कैंसर में आपको पता ही भाई अचानक से मतलब खून वून निकलने लगता है, तो भाई हॉस्पिटल जाना था। तो वो लोग क्या होता है सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं, मतलब उनके पापा को मतलब सुसाइड करने के 1-2 महीने बाद का स्टोरी बता रहा हूँ। 1-2 महीने बाद उनके मम्मी का मतलब मुंह से पूरा खून वून निकलने लगता है और वो लोग जाते हैं मतलब गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। तो वहाँ पे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लेने के बाद तो जो इलाज का खर्चा होता है ना, तो इलाज के लिए उसको चाहिए होता है मतलब 3 लाख रुपए मांगता है, ठीक है, 3 लाख रुपए। अब भाई उनके घर भाई 1 रुपया भी नहीं था, तो 3 लाख रुपए तो भाई कहाँ से ही आएगा, आप लोग बोलो। तो अब 3000 नहीं चाहिए था, तो भाई इसी तरह उसकी मम्मी भी मतलब नहीं रहती है दुनिया में, और भाई वो अकेले बैठ जाता है पूरा। उसके बाद मैं नहीं आगे बताऊंगा, बस आज के इस वाले वीडियो के अंदर इतना ही भाई, मुझे अब कुछ बोलने का मन नहीं कर रहा है, बस इतना ही बोलूँगा यार, मत खरीदा करो अगर कुछ वैसा सीन है तो भाई अपना अर्न करना तभी खरीदना। मुझे अब भाई आगे बोलने का मन नहीं है, बट या अगर आप लोग बोलोगे तो आगे वीडियो भी बना दूंगा। तो बस आज के इस वाले वीडियो के अंदर इतना ही भाई, मुझे खुद को रोना आ गया, तो क्या ही कर सकते हैं। तो बस बाय बाय। हाँ, अगर आप लोग बोलोगे कमेंट में बोलना, अगर आगे का पार्ट भी अगर सुनना है कि आगे क्या होता है तो मैं बता दूंगा, मुझे उतना कोई दिक्कत नहीं है। और अगर थोड़ा देर ये जो गेम प्ले है इसमें जो बैकग्राउंड में देख रहे हो इसमें बुया है, तो आप थोड़ा सा एंजॉय कर लो, मज़ा आएगा। अब ख़त्म ही है ये भी।
प्राइवेट जट वाला यार तेरा शेरा वाला रखे जिगरा, चित्ते जी चाल छोरा नजरा ते बाज उड़े बेफिकरा। खानदानी छोरा से जतौली गाम का, स्पीकरा में गाने तू रिपीट सुन दी, दिला वाली फील सुमी गोस्वामी ओए तेरी थक दी ना कलमी आ गीत बुनदी। प्राइवेट जट वाला यार तेरा शेरा वाला रखे जिगरा, चित्ते जी चाल छोरा नजरा ते बाज उड़े बेफिकरा।